नमस्कार एक नया भाव लेकर आप सबके समकक्षों बस्तित हो और ये भाव है पुरुषवाद जो है पुरुषवाद की जो कठोरता है उसके पीछे चिपे हुए एक मुलायम, कौमल और भावनात्मक पुरुष की पुकार ये मैं फेस्बुक पर पढ़ रहा था इनके रच ये तक आना मुझे ने पता है पुंतियां हैं, बहुत भावपूरन हैं, पुरुष क्या सोचता है, क्या चाहता है उसके कठोरता के पीछे क्या चिपा हुआ है उसके कुछ भाव है एक इस्त्री चाहिए शिर्शक क्या है एक इस्त्री चाहिए जिसके समक्ष मैं सिर्फ त मन से भी नगन हो सकों, उतार फैंकूं सारे मुखोटे, उतार फैंकूं सारे मुखोटे, भुला सकों पुरुष होने का दम, भुला सकों पुरुष होने का दम, दम्भ मातरे को, गमंडी है, दिखावा है, उसको भुला सकने की बात कहा है, भुला सकों पुरुष होने का दम, रो सकों चार जार जिसे कह सकों पुरुश हूँ मगर पीड़ा अन्भव करता हूँ चाहता हूँ बिल्कुल मा की तरह तुम फेर दो हाथ बालों पर गालों पर पुरुश होते हुए भी कांधा चाहिए कभी कभी मुझे कई बार पुरुश होने के कांध मन बहुत बर जाता है कोई कांधे की जरूर पढ़ती है वो मैसूस कर रहा है पुरुश होते हुए भी कांधा चाहिए कभी कभी मुझे भी सिर्फ चमकता बदन ही नहीं एक इस्त्री चाहिए जिसे प्रेम करते हुए पूजा भी कर सकूँ वासना से नहीं श्रत्धा से जिसके चर्णों को चूम सकूँ जिसके सपर्स मात्र से पुलकित हो उठे रोम रोम मेरा कर दूँ पूर्ण समर्पन विगलित हो अस्तित्तो मेरा मैं नारी बन जाओ उसमें मैं नजराओ उसमें मैं नजराओ वो मुझ में नजराओ हम संकर का अध्वेत होजाए हम संकर का अध्वेत होजाएं चाहिए जिसे मैं उस तरह प्रेम कर सकूँ जिस तरह एक स्थ्री करती है नश्कार